नमस्कार दोस्तों, beauty with technique BD channel पर आपका स्वागत है। चलिए आज ना अभी summer see sorry winter season start हो चुका है। विंटर सीज़न के स्टार्ट होने के साथ साथ ना हमें फ्लैकीनेस, ड्राइनेस, रफनेस की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। तो क्यों ना हम एक ऐसा डीआईवाई facial करें जो हमारे बजट फ्रेंडली हो और अभी हमारे घरों में दिवाली की साफ़ सफाई चल रही है तो उससे जो डर्ट या पॉल्यूशन हमारे फेस पे इम्पैक्ट होता है उसे हम जड़ से ख़त्म कर सकें और उसे उसमें कुछ भी ज़्यादा हमें इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेंगे। जो बेसिक किचन इंग्रेडिएंट्स होते हैं उसी से हम अपना ये एक छोटा सा मिनी facial जिसे बोल सकते हैं वो हम कर सकते हैं। हैं सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए कि हमें कभी भी आ, कोई भी पैक अप्लाई करने से पहले या कोई भी स्किन केयर रूटीन करने से पहले सबसे पहले हमें अपने फेस को क्लीन करना चाहिए। आप क्लीनिंग करने के लिए या तो केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट ले सकते हैं या आप चाहें तो home made मतलब जो नेचुरल प्रोडक्ट होते हैं उसमें से ले सकते हैं। सबसे बेस्ट क्लींजर होता है दूध, क्योंकि दूध में होता है लैक्टिक एसिड जो आपके फेस को ना क्लीन करता है, डीप क्लीनिंग करता है, साथ में मॉइस्चराइज भी करता है। क्योंकि विंटर सीज़न स्टार्ट हो चुका है तो ड्राइनेस की प्रॉब्लम तो ऑलरेडी हमारे फेस पर है, तो क्यों ना हम नेचुरल क्लींजर स्टार्ट करें। हमें ना सबसे पहले एक बाउल लेना है, उसमें कम से कम दो चम्मच, सिर्फ दो चम्मच के करीब कच्चा दूध लेना है और एक कॉटन लेना है और उसे इसमें डिप करना है। अगर आपको लगता है कि आपका दूध कम है तो आप दूध और ऐड कर सकते हैं। अब हमें इसके साथ में क्या करना है, हमें सबसे पहले ना स्क्वीज़ करना है थोड़ा सा इसे और जेंटली अपने फेस पे इसे ऐसे स्क्वीज़ अच्छे से कर ले, मैसीनेस होती है नहीं तो। अच्छे से तीन से चार मिनट तक अपने फेस और नेक एरिया पर मसाज करना है, क्लीनिंग करना है। आप खुद देखेंगे कि इसमें इम्प्योरिटी आने लगी है या कुछ भी ऐसा क्लीनिंग करें तो आप अपने नेक एरिया को कवर ज़रूर करें। इससे क्या होता है, इवन टोन स्किन हमें मिलती है। देखिए आप, आपके सामने लाइव रिजल्ट है, कैसे कॉटन का कलर चेंज हो चुका है। इसलिए आप अगर ऐसे कोई पैक या डीआईवाई ट्राई कर रहे हैं तो वो नहाने से पहले करें। इससे क्या होता है कि आपके मेसीनेस की प्रॉब्लम नहीं होती है। देखिए अब हमें इसे छोड़ देना है, इसमें से कॉटन को हटा लें क्योंकि अब मैं ना इसी बाउल में जो हमारा जो दूध बचा है उससे अब हम अपना स्क्रब रेडी करेंगे। देखिए अब आप, आप चाहे तो फेस क्लीन कर सकते हैं, नहीं तो आप कोई भी ऐसा जो आते स्पॉन्ज, वेट स्पॉन्ज, उससे फेस को अच्छे से क्लीन कर लो। हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप आता है हमारा स्क्रबिंग। तो हम आज एक एक की इंग्रेडिएंट यूज़ कर रहे हैं आटा। तो आटे के ऊपर की जो छानन होती है जिसे हम चोकर कहते हैं उसे हमें लेना है, जो थोड़ा सा मोटा मोटा उसका पार्टिकल्स होता है उसे हमें लेना है। तो जिस बाउल में हमने दूध ऐड किया था देखिए, जिसमें हम बाउल में हमने दूध लिया था उसमें थोड़ा सा दूध बच गया है, उसे में हम थोड़ा सा और दूध ऐड करेंगे। इसमें ऐड करके जो वो आटा होता है, आटे का चोकर होता है जो मोटा हिस्सा, उसे हम इसमें ऐड कर लेंगे। इससे हमारा ना DIY scrub तैयार हो गया। देख लीजिए इसकी, इससे स्क्रब ना ज़्यादा हार्श ना रखें, इससे क्या होता है कि आपको किसी किसी को रेडनेस की प्रॉब्लम भी हो सकती है। देखिए अब ना इससे मैं जेंटली फेस पे मसाज करूँगी, क्योंकि ये स्क्रब है तो इसकी मैं ना इससे जेंटली मसाज करूँगी। नेचुरल शुगर होती है गेहूँ में, जिससे ना आपको अच्छे से डीप क्लीनिंग मिलती है। चलिए मैं आपसे क्लीन करने के बाद मिलती हूँ। चलिए देखिए, आपने मैंने सिर्फ फेस क्लीन किया, अभी सिर्फ हमने स्क्रबिंग की है, उसी में हमारे फेस पे, गले पे जो गंदगी है वो साफ हमें दिखाई दे रही है। अब हम बनाते हैं इसका फेस पैक। तो हमें वही बाउल लेना है जिसमें हमने पहले पैक बनाया था। अब हमें इसमें फिर से कुछ बूंदे दूध की, मतलब कुछ चम्मच दूध की ऐड करना है। इसमें दूध ऐड किया। अब हमें जित, जितना फेस पैक कंप्लीट कर बनाना है उस हिसाब से हम इसमें आटा ऐड कर लेंगे। गेहूँ का आटा ले रही हूँ मैं। अगर आपको इसमें किसी भी चीज़ का अमाउंट कम लगे तो आप अपने हिसाब से इसमें ऐड कर सकते हैं। अब जिससे देखिए ये मैंने इसमें ऐड किया। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा दूध और, और अब हम इसमें ऐड करेंगे चुटकी भर हल्दी। हमें हल्दी हमेशा ना चुटकी भर ही लेना है। अगर आप थोड़ा सा भी ज़्यादा अमाउंट ले लेते हैं उसका तो आपके फेस पे येलोइश हमारा आपका फेस दिखाई देने लगता है, पीला पीला सा निखार आने लगता है। देखिए आप, सिर्फ एक चुटकी हल्दी मैंने इसमें ली है। हम इसे मिक्स करेंगे। अब देख लीजिए कंसिस्टेंसी, अगर आपको ठीक लगता है तो ठीक, नहीं तो आप इसमें और चाहें तो दूध ऐड कर सकते हैं। अब मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करूँगी हनी। आप हनी कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो, बिल्कुल थोड़ा सा लेना है। देखिए अब मैंने इसमें ऐड किया हनी, हनी और हमें इसमें फिर से दूध की ऐसी अमाउंट की ज़रूरत पड़ रही है तो हम इसमें दूध और ऐड करेंगे। अब इसका हम एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे और इसकी एक थिक लेयर अपने फेस पर अप्लाई कर कर ट्वेंटी मिनट के लिए छोड़ देंगे। वीक में ऐसा दो बार इस, इस पूरी प्रोसेस को करते हैं ना तो आपको धीरे धीरे ना आपके फेस पे जो फ्लैकीनेस की प्रॉब्लम है या जो भी आपको प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे आपको ख़त्म होती नजर आएगी। पैक बनके तैयार है। अब हम इसे अच्छे से अपने फेस होने के एरिया पे लग अप्लाई कर लेते हैं। देखिए अच्छे से इसे अप्लाई करना है। अच्छे से थिक लेयर इसकी अप्लाई कर लेंगे ना तो आपको इसका रिजल्ट अच्छा मिलेगा ड्राई होने के बाद। आप देख सकते हैं कि ये पैक है ना हल्का सा ड्राई हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें थोड़ा सा दूध लेके इसकी अच्छे से थोड़ी सी मसाज करना है करना है। देख सकते हैं आप, ऐसे इसकी हल्के हाथों से मसाज करें ऐसे, और फिर इसे रिमूव करें। सकते हैं आप रिजल्ट।
जबकि मैंने अभी पूरी क्लीनिंग ही नहीं की है। ऐसे ना इसकी हल्के हाथों से अच्छे से हम मसाज करें और इसे अपर पोर्शन में इसे निकाल दें। देखिए मैं आपको थोड़ा सा एरिया रिमूव करके बता रही हूँ। देखिए आप नेचुरली क्लीननेस हमारे फेस पे आपको नजर आ रही होगी। अब मैं नहाने जाऊंगी, उसके बाद इसे अच्छे से क्लीन करूंगी और उसके बाद में ना आप चाहें तो कोई सा भी आपका फेवरेट मॉइस्चराइज़र लगा सकती हैं। सो ये आपको वीट facial पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड subscribe ज़रूर करें। धन्यवाद।